Guys welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Maths के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में।
तो फिलहाल करते हैं अभी वीडियो को शुरू। मैथमेटिक का सबसे बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो है हमारा number system, जिसके रिगार्डिंग आपके पास दो या तीन क्वेश्चन हर साल आपको टेट में देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले जो बात करेंगे हम वो करेंगे नेचुरल नंबर। आखिर हमारे नेचुरल नंबर कौन से होते हैं? जितने भी नंबर हमारे वन से लेकर इन्फिनिटी तक जाते हैं वो सब के सब हमारे कौन से आते हैं? नेचुरल नंबर। और यही आपसे पूछा जाता है कई बार नेचुरल नंबर कौन सा है, तो उसमें ज़ीरो डाल दिया होता है ऑप्शन में, तो कौन सा नहीं है, तो उसमें जैसे ज़ीरो हमारा नेचुरल नंबर नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं होल नंबर। तो होल नंबर कौन से होते हैं हमारे? होल नंबर हमारे हमेशा ज़ीरो से इन्फिनिटी तक चलते हैं। यहाँ से भी आपका क्वेश्चन आता ही आता है। इंटीजर्स की बात करें तो इंटीजर हमारे पॉजिटिव होते हैं और नेगेटिव। इंटीजर हमारे दोनों होते हैं। ये हमारे माइनस इन्फिनिटी से लेकर पॉजिटिव इन्फिनिटी तक चलते हैं, सबके सब कायम आते हैं हमारे इंटीजर्स में। नेक्स्ट बात करते हैं इरेशनल। जितने भी हमारे अंडर द रूट के अंदर आते हैं वो हमारे इरेशनल होते हैं और रैशनल हमारे पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं। फॉर एग्जांपल one upon two, seven upon five etcetera. इस तरह के जहाँ भी हमारे पास अपॉन में दिए गए नंबर हो गए वो हमारे रैशनल नंबर हो गए, और जहाँ हमें अंडर द रूट में हो गए वो सब सब हमारे इरेशनल नंबर हो गए। तो नेक्स्ट अब हम बात करेंगे प्राइम नंबर। आखिर प्राइम नंबर कौन से होते हैं हमारे? प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो हमारे सिर्फ खुद से डिविजिबल हो, बाकी किसी भी अदर डिजिट से डिविजिबल ना हो। जैसे कि टू, ये हमारा खुद से डिविजिबल होता है। Three, five, seven, eleven, thirteen, nineteen से लेकर इन्फिनिटी तक जो भी नंबर हमारे सिर्फ खुद से डिविजिबल हो वो हमारे प्राइम नंबर होते हैं। और नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट, नाइदर प्राइम और नॉर कॉम्पोजिट। ये हमारा सिर्फ वन होता है, ये आपके पास टेट में आता जाता है। ऐसा कौन सा नंबर जो ना प्राइम नंबर है ना ही हमारा कॉम्पोजिट नंबर है, तो वो हमारा वन है। तो इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कॉम्पोजिट नंबर। कॉम्पोजिट नंबर वो होते हैं जो नंबर दो या दो से ज़्यादा डिजिट से डिविजिबल हो। जैसे कि फोर हमारा खुद से भी डिविजिबल होता है और टू से भी, जैसे कि दो डिजिट से डिविजिबल है, और सिक्स थ्री से डिविजिबल है, और सिक्स हमारे क्या होते हैं टू से भी डिविजिबल है, और सिक्स अपने खुद सिक्स से भी डिविजिबल है। तो ऐसे नंबर जो हमारे दो या दो से ज़्यादा डिजिट से डिविजिबल हो वो हमारे कॉम्पोजिट नंबर के अंदर आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इवन नंबर। इवन नंबर आप सबको पता है डिविजिबल बाय टू। जितने भी नंबर हमारे टू से डिविजिबल है वो हमारे इवन नंबर है, और ऑड नंबर वो है जो हमारे टू से डिविजिबल नहीं है। ये हमारे पास number system के अंदर कुछ टेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे जिसके रिगार्डिंग आपसे हर साल दो या तीन क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो अगर आपने यहाँ से इन टॉपिक को अच्छे से पढ़ लिया तो आपके दो तीन नंबर कहीं नहीं जाने वाले। अब नेक्स्ट बात करते हैं प्राइम नंबर, जिसके रिगार्डिंग हमारे पास कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि डेली पूछे ही जाते हैं, और ये कोई ऐसी नहीं कि आपको ट्रिक लगा के पता चलेगा, इसको आप पढ़ लोगे तो अच्छे से आसानी से कर लोगे, और ये मतलब ना ज़्यादा टाइम ले पाएगा फिर आपको, क्योंकि इसमें पूछा जाता है वन से लेकर फिफ्टी तक आखिर कितने प्राइम नंबर आते हैं। तो हमारे फिफ्टीन ऐसे नंबर है जो वन से लेकर फिफ्टी तक प्राइम नंबर्स आते हैं, और फिफ्टी वन से लेकर हंड्रेड तक कितने प्राइम नंबर आते हैं तो वो हमारे टेन आते हैं। तो टोटल बात करें तो वन से लेकर हंड्रेड तक हमारे ट्वेंटी फाइव प्राइम नंबर्स आते ही आते हैं।
तो अगर हम बात करें हंड्रेड से लेकर टू हंड्रेड तक कितने प्राइम नंबर आते हैं, तो ट्वेंटी वन ऐसे प्राइम नंबर है जो इनके अंदर आते हैं। और नेक्स्ट है टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड तक कितने प्राइम नंबर आते हैं, वो सिक्सटीन है। थ्री हंड्रेड से लेकर फोर हंड्रेड तक भी हमारे सिक्सटीन प्राइम नंबर आते हैं। इतने ही पूछा जाता है आपसे ज़्यादा से ज़्यादातर चार सौ तक, और इससे आपके पास डेफिनेटली क्वेश्चन आता ही आता है। नेक्स्ट फोर हंड्रेड तक तो हमने बात कर ली, तो अब बात करते हैं फोर हंड्रेड से लेकर फाइव हंड्रेड तक कितने प्राइम नंबर आते हैं, तो हमारे सेवनटीन। और प्राइम नंबर वो होते हैं जो सिर्फ खुद से ही डिविजिबल होते हैं। और इसी से प्राइम नंबर के रिगार्डिंग एक और इम्पॉर्टेंट आपके पास यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो है डिजिट्स। तो सबसे पहले आ जाएगा कि वन डिजिट नंबर में आखिर स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, तो स्मॉलेस्ट नंबर टू है, लार्जेस्ट नंबर हमारा सेवन है। और टू डिजिट प्राइम नंबर की बात करें तो टू डिजिट प्राइम नंबर में जो स्मॉलेस्ट नंबर है वो हमारा इलेवन है और जो लार्जेस्ट नंबर है वो हमारा नाइन्टी सेवन है। इसी तरह से थ्री डिजिट नंबर्स में भी आपको पूछा जाएगा कि आखिर स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, तो वन हंड्रेड वन हमारा स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर है और लार्जेस्ट थ्री डिजिट प्राइम नंबर है जो हमारा वो है नाइन हंड्रेड नाइन्टी सेवन। तो यहाँ से आपके पास हर साल दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसका मतलब अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया तो यहाँ से आपके दो तीन नंबर हमेशा के लिए पक्के हो गए hp tet में।
I think कि जो आपके पास number system वाला टॉपिक था ये आपका क्लियर हो गया होगा। और यहाँ से ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं। तो फिलहाल हम थोड़े क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो आपके यहाँ से पूछे जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, number starting from one to infinity is called as. Number one दिया है नेचुरल नंबर और नंबर टू दिया है होल नंबर। तो हमारे ऐसे नंबर जो हमारे वन से लेकर इन्फिनिटी तक चलते हैं तो वो कौन से नंबर होते हैं, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास वन। वो हमारे सबके सब नेचुरल नंबर होते हैं, क्योंकि होल नंबर हमारे ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, नेचुरल नंबर हमारे वन से लेकर इन्फिनिटी तक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number two, the smallest natural number. तो नेचुरल नंबर हमारे पास वन से स्टार्ट होते हैं, तो स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर हमारे पास वन, तो जो इसका सही ऑप्शन है वो है हमारे पास टू। तो next question, question number three है हमारे पास, द लार्जेस्ट नेचुरल नंबर. तो ए है हमारे पास ज़ीरो, नंबर टू है वन, थ्री है टू और फोर इन्फिनिटी। तो जो हमारा सबसे लार्जेस्ट नेचुरल नंबर है वो है हमारा इन्फिनिटी तक, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास फोर्थ। ये सारे के सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके पास hp tet में पूछे गए हैं, तो प्लीज़ आप इसको अपनी कॉपी में नोट कर दें इन क्वेश्चंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, the two digit largest natural number. दो डिजिट का जो सबसे लार्जेस्ट नंबर है वो है हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन में two ninety nine. Next question number fifth है हमारे पास, the two digit smallest natural number is. अभी पहले ही बताया मैंने, जो इसका सही ऑप्शन है वो है हमारे पास टू टेन। टेन हमारा टू डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर है और हंड्रेड हमारे पास टू डिजिट सॉरी नाइन्टी नाइन हमारे पास टू डिजिट का सबसे लार्जेस्ट नेचुरल नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास ट्रू और फॉल्स बताना है इसमें। Zero is the natural number.
जो ज़ीरो है वो क्या हमारा नेचुरल नंबर है? फर्स्ट ऑप्शन है ट्रू, सेकंड ऑप्शन है फॉल्स। तो इसका सही ऑप्शन है फॉल्स, मतलब सेकंड ऑप्शन, क्योंकि ज़ीरो हमारा होल नंबर है ना कि नेचुरल। नेचुरल नंबर हमारे वन से स्टार्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है largest four digit natural number. तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास fourth, nine thousand nine hundred ninety nine हमारा largest four digit natural number है। Next question number eight, smallest three digit natural number. तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर थ्री हंड्रेड। तो इसी तरह के आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, थोड़े बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नॉर्मल ही हमारे पास number system से इजी है, पर कई बार कन्फ्यूज़न हो जाती है हमारे को, तो इसलिए जो number system वो भी इम्पोर्टेंट है हमारे को टेट के लिए पढ़ के जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास द सक्सेसर ऑफ 99। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे बहुत बार पूछे जाते हैं। तो जो सक्सेसर होता है उसका मतलब होता है उसके बाद, तो 99 के बाद हमारा आता है 100, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास सी 100। तो आपको उसको याद रखना है, जो सक्सेसर होता है हमारे पास डिजिट के अगले वाला नंबर होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास the smallest whole number is. तो सबसे छोटा होल नंबर हमारे पास है ज़ीरो, क्योंकि होल नंबर हमारा ज़ीरो से ही स्टार्ट होता है। इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ए ज़ीरो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास the product of two negative integer is A zero, B one, C negative और डी पॉजिटिव। तो दो नेगेटिव इंटीजर्स का प्रोडक्ट हमारे पास हमेशा पॉजिटिव आता है, तो जो सही इसका ऑप्शन है वो है हमारे पास डी पॉजिटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो कि हमारे पास hp tet में दो बार पूछा गया है वो है हमारा number which is neither prime nor composite. तो इसका ऑप्शन दे रखे हैं हमारे पास ए टू, बी का वन, सी का फोर और डी थ्री। तो जो हमारा ऐसा नंबर है जो ना हमारा प्राइम है ना ही हमारा कॉम्पोजिट है, तो वो है हमारा वन। तो जो इसका सही ऑप्शन है वो है हमारे पास बी।
हमारा टॉपिक नंबर टू जो कि हमारा place value and face value, जिसके रिगार्डिंग आपको दो क्वेश्चन hp tet में देखने को मिलेंगे ही। तो सबसे पहले हम बात करते हैं place value क्या होती है। तो place value हमारी वो वैल्यू होती है जिसमें कि हम क्या होता है मल्टीप्लाई करते हैं वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, जो ये वाली डिजिट है इससे हम मल्टीप्लाई करते हैं। फॉर एग्जांपल हम डेफिनेशन यहाँ पढ़ लेते हैं पहले। Place value is defined as the digit multiplied wherever it is placed, either by hundred और थाउजेंड। हम place value को मल्टीप्लाई करते हैं कि जहाँ पे डिजिट रखी गई होगी। फॉर एग्जांपल जिसकी हम यहाँ देखिए टू एट नाइन, तो अगर हमें यहाँ नाइन की वैल्यू निकालनी पड़ेगी तो नाइन की वैल्यू तो हमारी नाइन ही रहेगी।
तो वंस था ना, उसके बाद एट की वैल्यू है, एट को हम टेन से करें क्योंकि टेंस प्लेस में है, और जो टू है वो हमारा हंड्रेड प्लेस में है, इसलिए टू हंड्रेड। इस तरीके से हमारी place value निकाली जाती है। इसके बाद आपको वीडियोस में अभी अच्छे से डिफाइन किया जाएगा किस तरीके से है। अभी तो फिलहाल हम डेफिनेशन पहले पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम face value. Face value is simply a define the digit itself within a number. Face value वो वैल्यू होती है जो डिजिट की खुद की वैल्यू होती है। बाय द वे हमारे से इसके यहाँ एग्जांपल दिया गया है हमने टू एट नाइन। तो अगर हम नाइन की face value की बात करेंगे वो नाइन ही होगी, अगर हम एट की face value की बात करेंगे वो एट ही होगी, और अगर हम टू की बात करेंगे तो वो टू ही होगी। जो हमारा फेस है वो हमारा ही फेस है। तो इसका मतलब ये समझ के चलो जैसे हमारा फेस हमारा फेस है, उसी तरीके से जिस भी डिजिट का नंबर फेस नंबर वैल्यू पूछी जाएगी उस डिजिट की वो ही face value होती है। आपसे चाहे सिक्स की face value पूछी जाए, सेवन की face value पूछी जाए, वो सेवन ही होती है। तो इतना याद रखना, face value जैसे हमारा फेस तो उसी तरीके से face value हमेशा उसकी सेम होती है, और जो place value होती है वहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होता है। आई थिंक कि डेफिनेशन इतना क्लियर नहीं हुआ होगा, तो फिलहाल हम थोड़े क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पूछा गया question sum of the place value of seven in seven five seven zero seven. जो ये डिजिट दी गई है इसके रिगार्डिंग हमारे को सम निकालना है काय का, place value का। तो जब हमने place value सेवन का निकालना तो हम सबसे पहले देखेंगे जैसे कि हमारे पास सेवन है तो सेवन का डिजिट गिनेंगे कितनी है तो वो फोर है, तो फोर जीरोस हमारे आगे लगेगी। उसके बाद फाइव को जो डिजिट है उसको हम निगलेक्ट करेंगे क्योंकि फाइव की नहीं, हमारे को सिर्फ सेवन की निकालनी है, तो सेवन को हम लिखेंगे और उसके बाद जितनी डिजिट है उतने ज़ीरोज़ लगते हैं। तो यहाँ पे टू डिजिट थी तो टू ज़ीरो लग गए हैं हमारे। उसके बाद फिर से हम ज़ीरो को भी निगलेक्ट कर लेंगे और फिर हमारे पास है सेवन, तो लास्ट में जो सेवन है वो सेवन है, सेवन पर कोई डिजिट नहीं है। तो फिलहाल हमसे पूछा गया था सम, तो इसको हम जोड़ेंगे तो इसका सम बनेगा हमारे पास seventy thousand seven hundred seven. तो ये हमने प्लस किया और ये इसका आंसर निकल चुका है। तो अगला क्वेश्चन जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है वो है हमारे पास find the place value of seven in digit two seven six point five seven zero. यहाँ पॉइंट वाली डिजिट है, इसमें कैसे निकालते हो आप देखो। सबसे पहले हम जो डिजिट है उसको लिख लेंगे two seven six point five seven zero और किसकी place value निकालनी है, सेवन की। तो सेवन को तो हम सेवन लिखेंगे नीचे और सेवन के बाद सिक्स एक डिजिट है सिर्फ, फिर हम ज़ीरो लगाएंगे पॉइंट, फिर ज़ीरो आएगा क्योंकि जब भी हम पॉइंट के बाद बात करते हैं तो सेवन से पहले वाली डिजिट में ज़ीरो लगेगा और सेवन। इस तरीके से हमारी place value यहाँ पे निकल गई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास difference between the place value of seven in the number two seven six five seven eight. यहाँ पे हमें क्या करना है, डिफरेंस निकालना है place value का, ठीक है। तो सेवन को तो हम सेवन लिख लिया, उस पर जितने डिजिट है उनको काउंट करके हम उसका ज़ीरो बना लेते हैं और फिर से जो सेवन है उसको लिखेंगे और उस पर जितनी डिजिट है उतने को काउंट करके हम ज़ीरो लगा लेंगे, फिर माइनस कर लेंगे। ज़ीरो में तो ज़ीरो गया तो ज़ीरो में सेवन जाएगा नहीं, इसलिए हम परे से लेकर जितने पीस करेंगे अरे तक और इसके बाद इसको हम माइनस करेंगे क्योंकि माइनस करना तो आपको आता ही है। तो ये हमारा आंसर यहाँ पे निकल चुका है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या दिया हमारे पास, difference between the place value of five in the number two five nine zero three one and face value of digit three in the number three seven zero eight. एक जगह हमारे पास face value की बात की हुई है, एक जगह प्लेस, पहले place value फिर face value. अब place value पता है कैसे हम डिजिट्स में ज़ीरो ऐड कर लेते हैं आगे तक जितनी डिजिट हो, जैसे फाइव था तो फाइव हमने लिख लिया, उसके बाद काउंट करके उतनी डिजिट्स में हमने ज़ीरो बना लिया। और जो face value होती है वो फेस ही रहता है, तो मतलब थ्री का थ्री, तो थ्री हम सबसे लास्ट में लिखेंगे और माइनस करेंगे। ज़ीरो में से थ्री जाएगा नहीं, इसलिए हम आगे से कैरी करके लाएंगे और माइनस करना आपको आसान से आता है। तो इस तरीके से ये हमारा आंसर निकल जाएगा forty nine thousand nine hundred ninety seven, ये हमारे यहाँ आंसर हो गया। नेक्स्ट अब बात करते हैं कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कि आपके hp tet में पूछे गए थे। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जैसे कि हमारे पास in the number ten thousand four hundred sixty seven which digit has the largest value. अब देखो आपको यहाँ खजल करने के लिए दिया गया है, जो ये डिजिट है इसमें लार्जेस्ट वैल्यू क्या है। तो ऑप्शन में तो सेवन भी है, सिक्स भी है, फोर भी है, वन भी है। तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं शायद सेवन सबसे लार्जेस्ट दिख रहा है, पर नहीं, जो हमारा सबसे पहले डिजिट लगी होती है वो हमारा यहाँ पे लार्जेस्ट वैल्यू होती है, क्योंकि place value face value में आपको पता है जो सबसे पहली डिजिट होती है वो ही सबसे हाई है। तो जो इसका सही ऑप्शन है वो है ए, मतलब वन, जो वन है वो हमारे यहाँ पे लार्जेस्ट वैल्यू है। नेक्स्ट बात करते हैं question number six, find the face value of nine in digit twenty six thousand ninety six. अब देखो जो आपका ये डिजिट यहाँ पे दी गई है इसमें face value की बात की गई। मैंने पहले कहा जो हमारा फेस है वो ही हमारा ही फेस है, तो जब नाइन की फेस की वैल्यू की बात करें तो नाइन का जो नाइन है वो ही face value है। तो ऑप्शन में आपको कुछ भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो इसका सही ऑप्शन है वो है हमारे पास डी, जो कि नाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, यहाँ पे हमारे पास place value की बात की गई है। Place value of digit four in the number five four three two four one. तो आपको place value मैंने बहुत बार सिखाई है, जब भी हमारे साथ जिस डिजिट का नंबर place value पूछ जाती है तो सबसे पहले हम उसको लिखते हैं और उसके बाद जितनी डिजिट है उनको काउंट करके हम उनका ज़ीरो बनाते हैं। तो यहाँ पे फाइव को तो हम निगलेक्ट करेंगे, फोर है तो पहले फोर तो आएगा, उसके बाद दो ऐसी डिजिट है जहाँ पे फोर नहीं तो दो ज़ीरो आ गए, उसके बाद फिर से एक बार फोर है फिर हम फिर से फोर लिखेंगे और लास्ट में एक और डिजिट है फिर हम ज़ीरो लिखेंगे। तो इसका सही ऑप्शन है C. Next question number eight जो हमारे पास, इसमें हमारे पास face value of the digit two in the number sixty eight thousand two hundred forty eight में। तो यहाँ पे आपको निकालनी है face value और इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आप लोग कमेंट करके बताइएगा ताकि कि मुझे भी पता चले आखिर आपको आज की वीडियो में कितना पता चला है।